हेलो फ्रेंट्स आज हम बनाएंगे एक हैंडमेट गुल दस्ता तो चलिए इससे बनाना स्टार्ट करते हैं देखें कितना सुन्दर लग रहा है यह सब गुल दस्ता का रिकुराइमेंट्स है यह सीडी है और यह दो कलर के कुंदंज हैं एक बॉटल सिजर कमपस स्केल और एफो साइशीट चलिए इससे बनाना स्टार्ट करते हैं आप कोई भी यूएज एंड थ्रू बॉटल लीजिए और इसे यहां से कट कर दीजिए मैं इसे कट कर देता हूं चलिए फ्रेंड्स आपको यहां से लेकर यहां तक लांग स्टिप्स कट करनी है तो चलिए कट करते हैं ऑगाट करने के बाद यह कुछ ऐसा देखते है देखे ciudad's stret देखे मैंने इस में क्या क्या हूं अल्टनेट श्ट्रिप्स को मैंने नीचे कर दिया हूं और जो बागी का म से मैंने उपा कर दिया और देखिए मैंने यहां पे इस पॉर्शन पे मैंने इसे धोड़ा सा फोल्ड कर दिया है सेम वे में हमें इसको भी यहां से लेकर यहां तक कट करना है चलिए इसे कट करते हैं कट करने के बाद यह कुछ ऐसा दिखता है देखिए मैंने अल्टरनीट स्ट्रिफ्स को नीचे कर दिया है और बाकियों को उपर कर दिया है यहां पे मैंने कोई फोल्ड नहीं किया है अब हमें एक सर्कल ड्रॉ करेंगे जिसका डायमीटर नाइन सेंटीमीटर होना चाहिए सो पहले उसका रेडियस ले लेते हैं जो है 4.5 संटीमीटर हाँ यह 4.5 संटीमीटर है अभी मैं ड्रॉ करोगा ऐसा आपको पांच ड्रॉ करना है दिखिए मैंने सर्कल ड्रॉ करती है अब मैं आपको दिखाँगा की से फोल्ड कैसे करते हैं हाफ में फोल्ड कीजे फिर से हाफ में फोल्ड कीजे और एक हाफ में फोल्ड कीजे फ्रेंड्स हमें कैप लेंगे और इसको उसके मीडल में रखेंगे सो फ्रेंड्स अब मैं आपको दिखाऊंगा कि कैसे कट करते हैं ऐसे हमें पूरा काटना है मैंने इसे कट कर लिया है चलिए मैं इसे खोड़ कर दिखाएं वाव दिखीए कितना सुन्दा दिख रहे है अब हमें इस एक लाइन को कट करना है यह इसे कट करने के बाद एक पेटल को उसके उपर ओवर लैप कर दिखें चलिए इसे पेस्ट करते हैं अब देखिए आपको क्या करना है एक स्केश प्रेंट लीजे कोई भी और बीच में लाइन्स ड्रॉ कर दिजे फ्रेंट्स देखिए मैंने इसे अच्छे से ड्रॉ कर दिया है अब देखिए हमें जो इसका पेटल्स है पेटल्स है उसे करल करना है ऐसे यह देखिए फ्रेंट्स मैंने सारे फ्लावर्स को रेडी कर चुका हूं अब हम कोई भी एक फ्लावर लेंगे यह देखिए कितना सुन्दर दिख रहा है कोई भी एक फ्लावर लेंगे और उसको इधर पेस्ट कर देंगे हादलूम करते हैं ऐसे ही हमें सब को करना है देखिए कितना सुन्दर दिख रहा है यहां पर बहुत सारे करश के फ्लावर है अब हमें इसमें भी लगाना है चलिए लगाते हैं ऐसे ही हमें सब को लगाना है यह देखिए मैंने पूरा सेटप कर चुका हूं अब मैं इसको फिक्स करके दिखाता हूं देखिए कितना सुन्दर लग रहा है है ना वाव दिखकर तो मज़ा ही आगया यह देखिए मैंने एक बॉटल का नेक लिया है और एक सीडी इस बॉटल के नेक को ऐसे हम पेस्ट कर देंगे फिर क्या करना है कुंदंस लेने है इसे ऐसे रख देना है फ्रेंड्स यह है फ्लावर का बेस और यह है हमारा में गुल दस्ता अब उमें क्या करना है बेसिकली यह जो फ्लावर का जो बेस पार्ट है हमें इसको इसके उपले की प्लेस कर देना है यह बहुत जाले सुन्दर दिखेगा देखिए तो चलिए पेस्ट करते हैं फ्रेंड्स देखिए हमारा गुल तस्ता रेडी हो चुका है और यह बहुत सुन्दर लग रहा है आप इससे अज़ी शूपीस भी रख सकते हैं अगर आपको मेरा हैंड मेट गुल दस्ता अचा लगा तो मेरे वीडियो को शेर कीजिए इसे ट्राइ कीजिए अगर नहीं हुआ तो फिर मीजे कॉमेंट सेक्शन में पुछिए इसे कैसे करते हैं मैं आपको डेफिनेंटली बता हूँ जा की इसे कैसे बनाते हैं ठैंक यू चलिए मिल चाहूं मैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई